अब तक कि सबसे अमीर भारती अभिनेत्री के पास 10,560 थी, 1250 किलो चांदी थी और 28 किलो सोना जानते हैं कि वो अभिनेत्री कौन थी भारत की सबसे अमीर भारती अभिनेत्री या सबसे ज्यादा कमाई करने वाली भारती अभिनेत्री का ताज वक्त के साथ वदलता रहता हैं नब्य के दशक में जब से श्रीदेवी ने प्रती फिल्म एक करोड रुपे से अधिक चार्ज करना शुरू किया तब से कई अभिनेत्रियों ने आसमान छूती फीस बढ़ा दी हलाकि इन में से कोई भी स्क्रीन क्वीन तमिल इंडस्ट्री की इस दिवाद वहरा अर्जित की गई संपत्ती की बराबरी नहीं कर सकती जो की 1960 के दशक में सूपर स्टार थी अब तक कि सबसे धनी भारती अभिनेत्री बताई जाती हैं ये हिरोईन बताया जाता है कि प्रोपर्टी और सभी तरह से आरामधायक असेसरीज जैसे की गाड़ी बंगले को ध्यान में रखते हुए एश्वर्य राय दिपिका पदुकोन और यहां तक कि श्री देवी की कुल संपत्ती भी इस तमिल एक्टरस से कम आकी गई दरसल यहां हम तमिल्नाडो की पूर्व सीम और भारत्य एक्टरस जैललिल्ता के बारे में बात कर रहे हैं जी हां तमिल्नाडो की पूरु मुख्य मंत्री और अविनेतरी अपने पीडे की सबसे सफल तमिल अविनेत्रियों में से एक थी उन्होंने अपने सूपर हिट फिल्में और राजनितिक करियर के जरिये बेशुमार दोलत कमाई लेकिन एक आसमान छूते करियर के बीच में ही उन्होंने 31 साल की उमर में फिल्मों से सन्यास ले लिया पुलिस ने छापा मारा तो जैल अलिता की कुल संपत्ति का खुलासा हुआ 1997 में अपने राजनितिक करियर के चरम के दोरान अधिकारियों ने चेन्नाई में जैल अलिता के पोएस गार्डन आवास पर छापा मारा था रेड में उनकी बड़े पैमाने पर संपत्ति का पता चला जिसमें 10,560, 750 जोड़ी जूते, 91 गड़ियां और साथ ही 800 किलोगराम चांदी और 28 किलोगराम सोना शामिल था 2016 में जैल अलिता की संपत्ति एक और जांच में उनकी कीमती धात्वें 1250 किलोगराम चांदी 21 किलोगराम सोना मिला था अभिनेत्री से नेता के हिरोईन के पास 42 करोड रुपे की कानूनी चल संपत्ति के साथ-साथ आठकारें भी थी रिपोर्ट में दावा किया गया था कि उस समय जैल अलिता की कुल संपत्ति 900 करोड रुपे थी जो उनके द्वारा घोशित 188 करोड रुपे से कहीं अधिक थी जैराम जैल अलिता का जन्म 1948 में पूरो मैसूर राज्य यानि की करनाटक के मांड़ा में हुआ था उन्होंने एक कलाकार के रूप में अपना करियर 1961 में शुरू किया था जब वे कननड़ भाशा के फिल्म श्री शेहला महाथमे जो के 1961 में आई थी उसमें एक बाल कलाकार के रूप में दिखाई दी थी फिल्मों और नाटकों में छोटी बोमिकाओं के बाद उन्होंने 1960 के दशक के मध्या तक तमिल और तेलगू फिल्मों में एक प्रमुख अभिनेत्री के रूप में अपने शुरुवात कर दी थी 1968 में जैल अलिता धरमेंदर के साथ बोलिवुड फिल्म इज़त में दिखाई दी उन्होंने उस समय के सबसे सफल अभिनेताओं के साथ अभिने किया जिनमें एंटी रामाराव अकी नेनी नागेश्वर राव और जैशंकर और एमजी रामचंदरन शामिल थे और सत्तर के पांच बार तमिलनाडू की मुख्य मंत्री रही जब दिसंबर 2016 में 68 साल की उम्र में उनका निधन हो गया तब वे ततकालीन मुख्य मंत्री थी आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए विशा के साथ तब तके लिए खुश रहें थैंक्स टो ओल थैंक्स पूर वोचिंग बाई टेक किया